जय हिंद दोस्तों, Class 11th Physical Geography का चैप्टर 1 हमने कवर किया था लास्ट के लेक्चर में। आज हम लोग यहाँ से आगे बढ़ेंगे और चैप्टर 2 को देखेंगे और यहाँ से हमारी असली फिजिकल ज्योग्राफी की शुरुआत होगी, क्योंकि फर्स्ट वन वाला जो लेक्चर था वो बहुत ब्रीफ था और सारी चीज़ें जो डिसिप्लिन्स होते हैं अलग-अलग तरीके के ज्योग्राफी में उससे डील कर रहा था। लेकिन यहाँ से हम लोग अर्थ के एवोल्यूशन पर बात करेंगे, अर्थ का उदय कैसे हुआ, ओरिजिन कैसे हुआ, इन चीज़ों को समझेंगे। और यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चन भी Previous Year में आए हुए हैं, तो उसे भी हम लोग कवर करेंगे लेक्चर कंप्लीट होने के बाद। तो स्टार्ट करते हैं फिर लेक्चर को। बहुत इंटरेस्टिंग यहाँ से होने वाला है ज्योग्राफी। आपको, अ, देखिए, ज्योग्राफी का अगर हम लोग बात करें तो एक ऐसा सब्जेक्ट है आर्ट्स के अंदर जो सबसे ज़्यादा साइंस की चीज़ें, साइंटिफिक चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी रहता है और लॉजिकल भी है सबसे ज़्यादा। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे भूमिका से शुरुआत की गई है कि क्या आपको नर्सरी का राइम याद है, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, जो स्टेरी नाइट्स होते हैं जिनमें बहुत सारे तारे भरे होते हैं, वैसी रातों हमेशा ही अट्रैक्ट करते हैं हमें बचपन से। और यहाँ पे हमारे मन में बहुत सारे क्वेश्चन आते थे बचपन में भी, इनफैक्ट अभी भी अगर आप देखें तो बहुत सारे सवाल आते हैं कि क्या कोई, अ, तारों के तक तक पहुँच पाएगा, या इस तरह के और भी क्वेश्चन की तारे आते कहाँ से, चमकते कैसे हैं, और भी दुनिया भर के सवाल जो हमारे मन में होते हैं उन चीज़ों को यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे। अ, देखिए सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि अर्थ की जो ओरिजिन है वो कैसे हुई। ओरिजिन का मतलब होता है कि अस्तित्व में अर्थ कैसे आई। तो देखिए बहुत सारे हाइपोथेसिस डिफरेंट तरह के साइंटिस्ट, डिफरेंट तरह के फिलोसोफर के द्वारा दिए गए हैं कि अर्थ के उदय को लेकर के। तो अलग-अलग तरह की थ्योरीज हैं, अलग-अलग तरह की हाइपोथेसिस है, उन्हें समझेंगे। तो देखिए अगर बात करें सबसे अर्लियर और पॉपुलर में से, तो ये आपको देखने को मिलेगा इमैनुअल कांट का। इमैनुअल कांट एक जर्मन फिलोसोफर है और इसके बाद जो इनकी थ्योरी थी इसे, अ, बाद में मैथमेटिशियन लैप्लेस के द्वारा रिवाइज की, करवा, की गई। ओके, तो ये जो रिवीजन किया गया ये 1796 में किया गया। Year is not so important, बस आपको समझना है कि अर्थ के ओरिजिन को लेकर के one of the first theory जो दी गई थी वो दी गई थी इमैनुअल कांट के द्वारा। और इस थ्योरी का नाम क्या है ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ से क्वेश्चन बने हैं और जब आप Previous Year Question कर लेंगे, जो मैं करवाऊंगा इनफैक्ट वीडियोस के बाद, तो आप समझ जाएंगे कि ये चीज़ें याद रखना बहुत सरल है। तो नेब्यूलर हाइपोथेसिस, अगर आप नाम से ये समझें तो नेब्यूलर का मतलब क्या होता है? So nebula is nothing but a giant cloud of gases and dust in the space. तो देखिए जब बहुत ज-, बड़े मात्रा में बहुत बड़े-बड़े क्लाउड जब बन जाते हैं, अ, डस्ट के, तो ये आप अभी हम लोग देखेंगे भी आगे कि किस तरह से ये नेबुलर ही है, प-, अ, नेबुलर ही जो रीज़न है, नेबुला के कारण ही बहुत सारे प्लेनेट्स और बाकी चीज़ें ओरिजिन में आती हैं, इन्हें भी समझेंगे। बट फिलहाल आपको ये बात, ये टर्म क्लियर होना चाहिए। तो इस हाइपोथेसिस का क्या कहना है कि the planets were formed out, out of a cloud of material associated with a youthful sun which was slowly rotating. ध्यान से इस, अ, सेंटेंस को समझिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी जो प्लेनेट्स है वो फॉर्म हुए हैं क्लाउड ऑफ मटेरियल से, जो जिसमें एक यूथफुल सन है जो कि स्लोली रोटेट कर रहा था।
तो एक यूथफुल सन था। यूथफुल सन का क्या मतलब है? युवा सन। अब युवा सन क्या है? क्या सन की भी एज होती है? तो अभी हम लोग देखेंगे भी कि एक अप्रोक्सीमेट टाइम पीरियड माना गया है और कितनी पुरानी है वो चीज़ें भी देखेंगे। तो एक सन यहाँ पे है और इसी से जो प्लेनेट है वो फॉर्म हुए हैं क्लाउड ऑफ मटेरियल से। तो ये बीच में था और रोटेट कर रहा था, ठीक है। तो इस तरह की सिचुएशन देखने को मिलेगी। तो हम लोग जिस नेब्यूलर हाइपोथेसिस की बात कर रहे हैं, 1900 में चैम्बरलिन और मॉन्टेल, मोल्टेन के द्वारा एक बात बताई जाती है यहाँ पे कि एक वॉन्डरिंग स्टार सन को अप्रोच करता है और इसके बाद क्या होता है, एक सिगार शेप का एक्सटेंशन निकल करके आता है सोलर सरफेस में। अब सिगार शेप्ड किस तरह का होता है वो हम लोग देखेंगे, अभी आप आगे समझिए। As the passing star moved away, the material separated from the solar surface continued to revolve around the sun and it slowly condensed into planet. तो इसके बाद जो मटेरियल है टकराने के बाद जो सिगार शेप्ड मटेरियल बना वो सेपरेट हो जाता है सोलर सरफेस में और धीरे-धीरे चक्कर लगाने लगता है और यही चीज़ें आगे चल के कंडेंस होके यानी संघनित होके प्लेनेट्स का रूप ले लेती हैं। तो दोस्तों माना जाता है कि इस तरह का यूथफुल सन रहा होगा और इससे एक वांडरिंग स्टार आकर के टकराया होगा और इस तरह से सिगार शेप्ड की एक्सटेंशन देखने को मिली और यहाँ से जो मटेरियल्स निकले वो रोटेट करते करते आगे चल के प्लेनेट का रूप लिए। बहुत आसान है समझना, आप आसानी से समझ जाएंगे। और ये नेब्यूलर हाइपोथेसिस का ही एक्सटेंशन है जो कि चैम्बरलिन एंड मॉन्टेन के द्वारा दिया गया। इसके बाद यहाँ से और भी बातें निकल के आती हैं, जैसे अगर आप देखें तो जो, अ, जेम्स जीन्स जो हैं, उसके बाद सर हेरोल्ड जेफरी, इन जो, अ, हाइपोथेसिस है इन्हें सपोर्ट करते हैं, इन आर्ग्यूमेंट्स को सपोर्ट करते हैं। इसके बाद में जो आर्ग्यूमेंट्स हैं उन्हें एक कंपेनियन माना जाता है सन का कि हाँ सन भी साथ के साथ को एग्जिस्टिंग थी जब प्लेनेट्स का अस्तित्व हुआ, तो इसे बाइनरी थ्योरी कहा जा रहा है। इसके बाद 1950 में अगर आप देखें तो ऑटो स्मिथ जो कि रसिया के हैं और कार्ल विजकार जो कि जर्मनी से हैं, इन्होंने नेबुलर हाइपोथेसिस को दोबारा रिवाइज किया और जो डिटेल्स है उनमें थोड़े बदलाव किए। तो इस तरह से काफ़ी बार रिवीजन देखने को मिलता है। और उनका ये मानना था कि जो सन है, the sun was surrounded by solar nebula containing mostly the hydrogen and helium along with what may be termed as dust. तो अभी मैंने जिसकी बात की नेब्यूला की, तो सोलर नेब्यूला देखने को मिलता है और सन इससे घिरा हुआ था, ठीक है, सोलर नेब्यूला से। और सोलर नेब्यूला किस चीज़ का बना था, तो मोस्टली हाइड्रोजन देखने को मिलेगा, हीलियम देखने को मिलेगा। इस तरह से इस सब, ये सब यही गैसेज का एक मिक्सचर था, एक डस्ट पार्टिकल से भी कंपोज था। तो इस तरह से ये नेब्यूला थे। और बाद में फिर फ्रिक्शन और कोलाइजन के कारण ये एक डिस्क शेप क्लाउड बना। इसके बाद प्लेनेट्स इसी प्रोसेस के कारण एक्सेलरेशन और बाकी चीज़ों में घूर्णन वगैरह के कारण इन प्लेनेट्स का निर्माण होता है। तो बेसिकली ये जो थ्योरीज है वो एक ही चीज़ पर इशारा कर रही है कि प्लेनेट्स और बाकी चीज़ों का उदय कैसे हुआ। तो इसमें सन को एक प्रीडोमिनेंट स्थान में रखा जा रहा है और आप समझ सकते हैं कि, अ, ज-, कहीं ना कहीं जो बातें बताई जा रही हैं कि एक नेब्यूला होगा, एक डस्ट क्लाउड होगा जो कि टकराया होगा और इसके बाद चीज़ें निकल करके आई होंगी।
तो दोस्तों ये थ्योरीज तो काफ़ी पुरानी है, आप देख सकते हैं 1800 से पहले ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर थी। लेकिन अगर आप मॉडर्न थ्योरी की बात करें origin ऑफ यूनिवर्स को लेकर के, तो यहाँ पे सबसे पॉपुलर थ्योरी आपने नाम जरूर सुना होगा, big bang theory. Big bang theory देखने को मिलेगी और बिग बैंग थ्योरी क्या है वो समझते हैं, लेकिन इसे एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस भी कहा जाता है और नाम से स्पष्ट होता है कि यूनिवर्स के एक्सपेंड की बात की जा रही है, फैलने की बात की जा रही है। और हाइपोथेसिस का मतलब तो पता ही है, एडविन हबल 1920 में एविडेंस देते हैं कि किस तरह से ये जो यूनिवर्स है, ये जो ब्रह्मांड है जिसमें सोलर सिस्टम और बाकी चीज़ें शामिल है, वो एक्सपेंड कर रहा है। जैसे जैसे समय बीतता जाता है, जो गैलेक्सीज होती हैं, गैलेक्सी मतलब ग्रुप ऑफ स्टार गैलेक्सीज कहलाते हैं जो बहुत सारे कंपोज होते हैं, तो ये जो गैलेक्सीज हैं ये मूव फर्दर करते हैं और इस तरह से ये काफ़ी दूर दूर जाते हैं गैलेक्सीज। और इसके एग्जाम्पल में एक्सपेरिमेंट की बात की जा रही है कि आप एक बैलून में मार्क कर सकते हैं पॉइंट को और इन पॉइंट्स में आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि ये गैलेक्सीज है। तो जब ये आप इसे इसमें ज़्यादा हवा भरते जाएंगे तो ये फैलता जाएगा और इस तरह से ये जो पॉइंट है ये दूर चले जाएंगे। तो यही बात की जा रही है यहाँ पे कि as you start inflating the balloon, तो यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा कि जो आपने पॉइंट मार्क कर रखे हैं वो मूव करने लगेंगे। जाहिर सी बात है क्योंकि ये एक्सपेंड कर रहा है बैलून, तो जब ये मूव करने लगेंगे तो डिस्टेंस भी बढ़ेगी ऑफ कोर्स। तो यानी ये यहाँ पे मान लीजिए दो पॉइंट करीब है, अब आपने इसे इन्फ्लेट किया तो इन दो पॉइंट्स की डिस्टेंस कुछ बढ़ जाएगी। तो यही चीज़ गैलेक्सी के साथ भी बताई जा रही है। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा अगर आप देखें एग्जाम्पल में तो प्रॉब्लम ये निकल के आ रही है कि this is not in accordance with the fact. कहने का मतलब ये है कि साइंटिस्ट का ये मानना है कि जो गैलेक्सीज के बीच की डिस्टेंस है, जैसे अगर आपने बैलून में दो पॉइंट मार्क किए और जब आप इसे इन्फ्लेट करेंगे तो इन दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस तो बढ़ेगी, लेकिन ये जो पॉइंट है वो भी साइज में बढ़ते जाएंगे। ये आपने ज़रूर एक्सपेरिमेंट किया होगा पहले, या अगर आपने नहीं भी किया तो आप चेक कर सकते हैं, काफ़ी सिंपल ये है। और आप ऐसे भी सोच सकते हैं कि जब बैलून में कोई पॉइंट लगा करके इसे इन्फ्लेट किया जाएगा तो ये जो पॉइंट है इसकी साइज भी बढ़ेगी, राइट। तो यहाँ पे वही बात की जा रही है। लेकिन जो ओरिजिनल गैलेक्सीज की बात की जा रही है, वैज्ञानिकों का ये मानना है कि जो स्पेस हो रही है गैलेक्सीज के बीच की वो तो बढ़ रही है, लेकिन एक्सपेंड नहीं हो रही गैलेक्सी। कहने का मतलब ये है जो पॉइंट है वो खुद में एक्सपेंड नहीं हो रही, ठीक है। तो ये बैलून वाला एग्जाम्पल सिर्फ पार्शियली करेक्ट है। कहने का मतलब यह है कि ये तो सही बात है कि आप जब बैलून को इन्फ्लेट करेंगे तो यहाँ पे पॉइंट के बीच की दूरी बढ़ेगी, लेकिन वो पॉइंट भी बढ़ता जाएगा, जो कि यूनिवर्स के केस में सही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो गैलेक्सीज हैं उनकी खुद की साइज एक्सपेंड नहीं कर रही, बल्कि उनके बीच की दूरी एक्सपेंड कर रही है। जो दो गैलेक्सीज के बीच की डिस्टेंस है वो बढ़ती जा रही है। तो यूनिवर्स के डेवलपमेंट को लेकर के फॉलोइंग स्टेजेस बताए गए हैं बिग बैंग थ्योरी के। तो सबसे देखिए, सबसे प्रारंभ में बात की जा रही है कि जितने भी मैटर हैं वो यूनिवर्स में सारे के सारे एक जगह पे एक टाइनी बॉल में थे, एक टाइनी बॉल में एग्जिस्ट कर रहे थे, जिसे सिंगुलर एटम कहा जा रहा है। और ये with an unimaginably small volume, जो कि बहुत ही स्मॉल वॉल्यूम, बहुत ही छोटी वॉल्यूम की थी, इनफाइनाइट टेम्परेचर देखने को मिल रहा था और इनफाइनाइट डेंसिटी थी, ठीक है। लेकिन बिग बैंग के साथ क्या हुआ, जो टाइनी बॉल है वो एक्सप्लोड करती है बहुत ही वायलेंटली और इससे ह्यूज एक्सपेंशन देखने को मिलता है।
अब ना, अब ये माना जाता है कि ये जो बिग बैंग की घटना हुई होगी जिसमें जो सिंगुलैरिटी यानी यूनिवर्स और ब्रह्मांड सारी चीज़ों का जो मैटर एक जगह पे है, ये जब एक्सपेंड किया होगा तो ये घटना काफ़ी सालों पहले 13.7 बिलियन ईयर्स अगो की बात की जा रही है, ये एक्सपेंशन हुआ। लेकिन आज के डेट में भी ये एक्सपेंशन चलता जा रहा है और धीरे धीरे जो गैलेक्सीज के बीच की दूरी है वो बढ़ते जा रही है। इसके अलावा क्या हो रहा है, देखिए जो सम एनर्जी है वो कन्वर्ट हो रही है मैटर में, और ये पर्टिकुलरली रैपिड फ्रैक्शन की बात की जा रही है बिग बैंग के बाद। और इस बिग बैंग की घटना में जब जो सिंगुलैरिटी वो एक्सप्लोड करती है उसी घटना के साथ साथ तो फर्स्ट एटम है यहाँ पे फर्स्ट एटम बनना शुरू हो जाते हैं तीन मिनट के अंदर ही। तो जब बिग बैंग की घटना होती है, जब ये सिंगुलैरिटी वाला मैटर एक्सप्लोड करता है, इसके बाद अगर आप देखें तो तीन लाख सालों के बाद बिग बैंग बिग बैंग की घटना के तीन लाख सालों के बाद temperature drop to 4500 kelvin and give rise to atomic matter. तो टेम्परेचर ड्रॉप कर जाता है 4500 केल्विन के साथ और यहाँ पे एटॉमिक मैटर का उदय होना शुरू हो जाता है और यूनिवर्स ट्रांसपेरेंट हो जाती है। और इसी से मिलता जुलता इसका एक अल्टरनेटिव कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है होयल का, जिसका नाम है स्टीडी स्टेट। ये कॉन्सेप्ट क्या कहता है, it considered the universe to be रफली the same at any point of time. किसी पॉइंट ऑफ टाइम के एक समतुल्य माना जा रहा है यूनिवर्स को। दोस्तों इसके बाद हम लोग देखेंगे प्लेनेट्स के निर्माण को, लेकिन इससे पहले बॉक्स को समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पे लाइट ईयर की बात की जा रही है, तो लाइट ईयर नाम से लगता है जैसे ईयर है तो टाइम हो, लेकिन नहीं, लाइट ईयर किसकी मात्रक है, किसकी यूनिट है, तो ये यूनिट है डिस्टेंस की, दूरी की, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो अब ये लाइट ईयर दूरी की मात्रक है, यानी कितने दूरी में, कितने मीटर में कैसे कन्वर्ट करेंगे, वो सब बातें हैं। लेकिन पहले आप नाम से समझिए लाइट ईयर ये क्या दर्शाता है। तो सबसे पहले लाइट की स्पीड क्या होती है, तो थ्री लाख किलोमीटर पर सेकेंड, ठीक है, ये स्पीड होती है लाइट की। तो अगर आप इस हिसाब से देखें तो जो डिस्टेंस एक साल में लाइट के द्वारा ट्रेवल की जाएँगी वही लाइट ईयर कहलाएँगी, ठीक है। एक साल में, वन ईयर में जितनी दूरी, जितनी डिस्टेंस कवर की जाएँगी लाइट के द्वारा, वो क्या कहलाएगी, लाइट ईयर कहलाएगी। मान लीजिए तो ये दूरी है कितनी, अच्छा पहले ये देख लेते हैं। तो ये दूरी है यहाँ पे nine point four six into ten to the power twelve kilometre या फिर nine point four six into ten to the power fifteen metre. आप जो लिख लें, अगर आप मीटर में देखेंगे तो इतनी दूरी बनती है और यही लाइट ईयर कहलाती है। ये आपको याद रखना है, one light year, year equal to कितना होता है, nine point four six into ten to the power fifteen metre, ठीक है। और इस तरह से जब आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो मीन डिस्टेंस भी अर्थ के बीच की निकल के आ जाएगी, ठीक है, ये आपको पता होगा। तो 149 के लगभग आती है ये, 149 मिलियन किलोमीटर। डिपेंड करता है क्योंकि अगर आप देखें तो जो डिस्टेंस है वो फिक्स तो होती नहीं, क्योंकि एलिप्टिकल पाथ है, कहीं पे बढ़ जाती है 151 के समथिंग और फिर बीच में 149 हो जाती है। और इस तरह से अगर आप देखें तो लाइट ईयर के टर्म्स में 8.31 मिनट देखने को मिलेगा।
दोस्तों ना बात करते हैं प्लेनेट्स के फॉर्मेशन की, कि जो प्लेनेट्स हैं, जो ग्रह हैं, उनका फॉर्मेशन कैसे होता है। तो इसे भी स्टेजेस में दिखाया गया है। तो पहले स्टेज की बात करें यहाँ पे, तो जो स्टार्स हैं are localised lump of gases within a nebula. तो नेब्यूला जो कि डस्ट पार्टिकल और जो नेब्यूला होता है, जो ग्रुप होता है डस्ट पार्टिकल और गैसेज का, जिसकी हमने बात की है, हाइड्रोजन और हीलियम गैसेज में मोस्टली कंपोज होता है, उनमें जो स्टार है वो लोकलाइज्ड लंप होते हैं उन्हीं गैसेज में। तो इसके बाद अगर आप देखें तो जो ग्रेविटेशन फोर्स है उसके कारण क्या होता है, ये लम्प्स जो फॉर्म करने लगते हैं कोर में, और इस तरह से एक huge rotating disc of gas का निर्माण होता है और डस्ट डेवलप होते हैं गैस कोर के अराउंड। अगले स्टेज में क्या होता है, ये जो गैस के क्लाउड बने हुए हैं नेबुला के अंदर, इनमें जिस जो हमने बात की कि ग्रेविटेशन फोर्स के कारण ऐसा देखने को मिल रहा है, तो ये जो गैस क्लाउड है ये कंडेंस होने लगते हैं, यानी संघनित होने लगते हैं। उसके बाद जो कोर के मैटर है, कोर के राउंड, उनमें वो स्मॉल राउंडेड ऑब्जेक्ट में डेवलप हो जाता है। और ये स्मॉल जो गोल राउंडेड ऑब्जेक्ट है नेबुला से जो ओरिजिनेट होने की कोशिश कर रहे हैं, ये स्मॉल राउंडेड ऑब्जेक्ट क्या कहलाते हैं, प्लेनेटेसिमल। तो प्लेनेटेसिमल का मतलब यह है कि ये प्लेनेट का छोटा हिस्सा भी ये पूरे तरीके से प्लेनेट में डेवलप नहीं हुए, लेकिन सम समहाउ आप कह सकते हैं कि ये प्लेनेट की तरह ही है। और इसी तरह से ये जो पार्टिकल है डस्ट और गैसेस का, इस तरह से ये निकल करके आते हैं। अब ये जो लार्जर बॉडी है start forming by collision and gravitational attraction causes the material to stick together. तो बहुत बार क्या होता है, बहुत बार क्या इनफैक्ट अगर आप देखें तो इसी केस में जो यहाँ पे जो नेब्यूला के अंदर जो गैसेस, गैस पार्टिकल और जो डस्ट है वो आपस में जुड़ रहे हैं ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन के कारण, और इस तरह से प्लेनेटेसिमल जो है वो धीरे धीरे करके large number of smaller body से बढ़ता जा रहा है। तो ये है प्लेनेटेसिमल के पीछे की कहानी कि प्लेनेट आखिर बन रहे हैं, तो इन प्लेनेट के बनने से पहले प्लेनेटेसिमल बन रहा है। ठीक है, फाइनल स्टेज में क्या होता है कि large number of small planetesimal accelerate to form a fewer larger body in the form of planet. Obviously जैसा मैंने बताया कि ये जो प्लेनेटेसिमल है जो कि अभी छोटे साइज में है, ये धीरे धीरे बाकी प्लेनेटेसिमल से जुड़ते जाएंगे। कैसे जुड़ेंगे? ग्रेविटेशन के कारण, और इस तरह से ये स्टिक टुगेदर हो जाएंगे, मतलब पूरी तरीके से जुड़ जाएंगे। ठीक है, और इसके बाद ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा प्लेनेट। ठीक है, तो ये सब हाइपोथेसिस हैं। हाइपोथेसिस का मतलब होता है कहीं ना कहीं कल्पना जो अपनी युक्ति से दी जाती है, इसीलिए आप जब भी देखेंगे ना तो यहाँ पे कंसिडर्ड वगैरह लिखा जाएगा। दोस्तों नाउ बात करते हैं सोलर सिस्टम की। देखिए सोलर सिस्टम एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, भर भर के सवाल यहाँ से आते हैं। बहुत बार इनर प्लेनेट, जोवियन प्लेनेट, या कौन सा प्लेनेट किस क्रम में आता है, या सूर्य से बढ़ती दूरी पर के आधार पर, इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे निकल करके आते रहते हैं। तो अगर आप देखें तो हमारे सोलर सिस्टम में एट प्लेनेट्स हैं, और अगर आप पुरानी वाली बहुत पहले जो एन आती थी, ओल्ड एन वगैरह में देखेंगे, इनफैक्ट जी सी लियोंग में भी नाइन दे रखी है, तो वो बहुत पहले छपती थी इस वजह से। तो अभी तो हमें पता है ना कि प्लूटो जो है वो उसे ड्वार्फ प्लेनेट की श्रेणी में डाल दिया गया है। पहले वो ड्वार्फ मतलब अभी जैसे प्लेनेट्स थे उसे हटा करके उसे ड्वार्फ प्लेनेट की श्रेणी में डाल दिया गया 2006 से ही। ये सारी चीज़ें भी हम लोग देखेंगे क्योंकि इस पर भी क्वेश्चन बने हैं। और इसके बाद अगर आप देखें तो the nebula from which our solar system is supposed to have been formed started its collapse and core formation sometime 5 to 5.6 billion years ago. तो जैसे कि हम लोग बात करें नेब्यूला की, जो कि एक पार्टिकल होता होगा, गैस डस्ट का क्लाउड होता होगा, जिनमें हाइड्रोजन हीलियम गैसेज होते होंगे, डस्ट पार्टिकल होते होंगे, तो इनसे जो जिससे हमारा सोलर सिस्टम जो ओरिजिन में आया, तो ये माना जाता है कि ये पाँच साढ़े पाँच billion years ago, five point six billion years ago पहले ओरिजिनेट हुआ होगा। ऑब्वियसली एक एग्जैक्ट टाइम फ्रेम में इसे डालना बहुत मुश्किल काम है, बट फिर भी एक रफ डेट अगर हम बात करें तो five to five point six billion years ago पहले माना जाता है कि हमारे सोलर सिस्टम का उदय हुआ होगा इस नेब्यूला से। और प्लेनेट्स जो हैं बाद में अगर आप देखें तो इनके मुकाबले वन बिलियन ईयर्स अगो बाद, यानी four point six billion years ago origin होता है किनका, प्लेनेट्स का। और ये अगर आप यहाँ पे देखें तो एट प्लेनेट्स सिक्सटी थ्री मून्स की बात की जा रही है। हालांकि मून्स का नंबर बढ़ता ही रहता है क्योंकि नई नई डिस्कवरीज होती हैं। अच्छा, यहाँ पे जब मून्स कहा जा रहा है तो ये एक्चुअली नेचुरल सैटेलाइट्स की बात की जा रही है, क्योंकि मून तो हमारी पृथ्वी का है ना। इस तरह से हर प्लेनेट में नेचुरल सैटेलाइट है, दो प्लेनेट को छोड़कर, ठीक है। वो दो प्लेनेट कौन से हैं जिनमें नेचुरल सैटेलाइट नहीं है, वो आप कमेंट करेंगे नीचे। हालांकि इस पर तुम लोग बात करेंगे ही आगे आने वाले लेक्चर्स में, बट अभी आप कमेंट कर सकते हैं। इसके बाद इसके अलावा अगर आप देखें तो मिलियन ऑफ स्मॉलर बॉडीज़ की बात की जा रही है, जैसे एस्ट्रॉइड हो गए, धूमकेतुज वगैरह होते हैं, जो कोमेट्स होते हैं, है ना, जैसे हेली का नाम आपने सुना होगा। और इस तरह से बात करेंगे हम लोग, बहुत सारे डस्ट ग्रेन गैसेज, ये सब चीज़ें भी देखने को मिलती हैं हमारे सोलर सिस्टम के अंदर। दोस्तों हमारे जो आठ ग्रह हैं इन्हें भी डिवाइड किया गया दो तरीके से। जैसे अगर आप देखें तो जो आगे वाले चार हैं, मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स, इन्हें इनर प्लेनेट की श्रेणी में रखा गया है। और यहाँ पे बीच में जैसा कि एस्ट्रॉइड एस्ट्रॉइड बेल्ट देखने को मिलता है, तो इधर चार प्लेनेट है और इस साइड में चार प्लेनेट है। दोस्तों यहाँ पे देखिए टेरेस्ट्रियल प्लेनेट और जोवियन प्लेनेट की बात करते हैं। ये सन है और जो सन के सामने वाले, उम्मीद है मुझे आपको, मुझे उम्मीद है कि आपको इन ग्रहों का क्रम याद होगा। अगर आपको याद नहीं है तो इसकी काफ़ी फेमस निमोनिक है, my very efficient mother just serve us noodle या नट्स। तो इस तरह से आप इसे याद रख सकते हैं और आपको याद रखना ही पड़ेगा क्योंकि ये जो ग्रहों के क्रम है ये काफ़ी चीज़ें बताएंगे और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है इसे समझना। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो मार्स और जुपिटर के बीच, मार्स और जुपिटर के बीच एस्ट्रॉयड बेल्ट देखने को मिलता है, राइट। और नेपच्यून के बाद क्यूपर बेल्ट, ओके, ये भी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है क्यूपर बेल्ट, क्योंकि आगे जब आप देखेंगे तो पूछा जाता है बहुत बार कि प्लूटो के सामने क्या देखने को मिलेगा, इस तरह की बातें। तो ये जो स्टार्टिंग वाले हैं इन्हें टेरेस्ट्रियल प्लेनेट कहा जा रहा है क्योंकि इनमें अर्थ की तरह चीज़ें देखने को मिलती हैं, अर्थ की तरह इनका जो आप कह लें ओवरऑल बिहेवियर देखने को मिलता है। लेकिन लास्ट वाले जो चार प्लेनेट हैं इन्हें जोवियन प्लेनेट कहा जाता है, जो कि गैस जायंट है, ठीक है, गैस जायंट प्लेनेट कहलाते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है, बहुत बार पूछा जाता है कि बताइए निम्नलिखित में से कौन सा टेरेस्ट्रियल प्लेनेट नहीं है और ऑप्शन में जुपिटर या यूरेनस डाल दिया जाता है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखेंगे कि स्टार्टिंग वाले जो चार हैं वो टेरेस्ट्रियल या इनर प्लेनेट कह लें और लास्ट वाले आउटर।
ठीक है, या फिर जोवियन, और ये इनर है या फिर टेरेस्ट्रियल, मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स। तो जो मैंने आपको बताया वही बातें यहाँ पे लिखी गई हैं। एट प्लेनेट में से स्टार्टिंग वाले चार इनर प्लेनेट कहलाते हैं, जो कि बताया जा रहा है कि एस्टेरॉयड बेल्ट के चारों दोनों ओर देखने को मिलते हैं। और इसी तरह से आगे के जो चार प्लेनेट है उस पर बात की गई है कि जोवियन प्लेनेट, जोवियन प्लेनेट जो है जो कि गैस जायंट है, यानी काफ़ी सारा गैस है और ये काफ़ी बड़े साइज में है देखने को मिलते हैं। और जोवियन का मतलब होता है जुपिटर लाइक, यानी बाकी तो अर्थ लाइक है चार स्टार्टिंग वाले, और जो लास्ट के चार वाले हैं वो जोवियन है, यानी जुपिटर लाइक देखने को मिलते हैं। और इन प्लेनेट्स में काफ़ी थिक एटमॉस्फेयर देखने को मिलता है जो कि हीलियम, हाइड्रोजन वगैरह से बना हुआ है। और इसके बाद देखिए बात की गई है, ये बात भी पहले आपको ध्यान रख लेनी है कि 4.6 बिलियन ईयर्स अगो लगभग प्लेनेट का origin देखने को मिलता है। और रिसेंटली बात की जा रही है अगस्त 2006 में प्लूटो को प्लेनेट की श्रेणी में माना जाता था, लेकिन अगस्त 2006 के बाद इसे जब एक मीटिंग हुई इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन की, तो वहाँ पर डिसीजन लिया गया कि प्लूटो जो है बाकी सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट की तरह ही श्रेणी तो रखता है, लेकिन प्लेनेट्स की श्रेणी में इसे नहीं रखा जाएगा, इस वजह से इसे ड्वार्फ प्लेनेट की श्रेणी में डाल दिया गया। ठीक है, तो आ, दोस्तों थोड़ा डिफरेंस दिया गया वो भी देख लेते हैं टेरेस्ट्रियल और जोवियन प्लेनेट के बीच, जो स्टार्टिंग वाले चार हैं और जो लास्ट वाले चार हैं। टेरेस्ट्रियल प्लेनेट के बारे में ये बताया जा रहा है कि ये क्लोज विसिनिटी में स्टार के क्लोज, पेरेंट स्टार के क्लोज विसिनिटी में जनरेट हुए हैं, जहाँ से ये काफ़ी warmth for gases to condense to solid particle, तो वहाँ से उन्हें काफ़ी वार्मथ मिली और इससे ये सॉलिड पार्टिकल में कन्वर्ट हो गए easily. Jovian planet were formed at quite a distance location, इस वजह से अगर आप देखें तो जोवियन प्लेनेट्स टेरेस्ट्रियल प्लेनेट के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा ठंडे हैं, राइट। और इसके बाद बात की जा रही है जो सोलर विंड है was most intense nearer the sun, so it blew off lot of gases and dust from the terrestrial planet. तो यही बात है कि सोलर विंड है जो वो ज़्यादा इंटेंस थी सूर्य के नज़दीक, तो इस वजह से जो स्टार्टिंग वाले चार हैं इनमें गैस और डस्ट काफ़ी ज़्यादा मात्रा में देखने को मिला। और सोलर विंड इस हिसाब से अगर आप देखें तो जो लास्ट वाले चार जोवियन प्लेनेट हैं उनमें उतनी इंटेंस नहीं देखने को मिली। इसी तरह से आगे बात की जा रही है terrestrial planets are smaller and their lower gravity could not hold the escaping gases. तो टेरेस्ट्रियल प्लेनेट का साइज छोटा है, इस वजह से लोअर ग्रेविटी एस्केप गैसेस को एस्केप नहीं करवा पा रही। दोस्तों अब हम लोग Previous ईयर कुछ क्वेश्चन करेंगे। देखिए बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए हैं हाइपोथेसिस वगैरह पर, उसके बाद सोलर सिस्टम पर तो और भी ज़्यादा, लेकिन यहाँ पे हम लोग बहुत कम क्वेश्चन करेंगे। अलग से जैसे ही ये चैप्टर कंप्लीट होगा उसके बाद उन सारे सवालों को एक साथ कर लेंगे। ये क्वेश्चन फिलहाल देखिए, ये एनडीए में पूछा गया क्वेश्चन है। आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पे कौन सी जो हाइपोथेसिस है या फिर थ्योरी है जो कि यूनिवर्स के origin को एक्सप्लेन करती है। तो हमने बात की थी बिग बैंग थ्योरी की, जो कि बताता है कि किस तरह से origin हुआ यूनिवर्स का, पहले एक सिंगुलरिटी होगी, एक्सप्लोड कर गई होगी, और इस तरह से चीज़ें हम लोग हम लोगों ने देखी। दोस्तों ये क्वेश्चन सीरियस 2018 में पूछा गया था। एक साइड में हाइपोथेसिस दी गई थी और एक साइड में प्रोपाउंडर का नाम दिया गया था कि किनके द्वारा कौन सी हाइपोथेसिस दी गई। लेकिन यहाँ पे अगर आप नाम देखें तो काफ़ी डिफिकल्ट से हाइपोथेसिस दे रखे हैं। एक दो हमने पढ़ा है, बट देखिए ये क्या है ना कि काफ़ी डीप में थ्योरीज, ये NCERTs में भी आपको डायरेक्टली नहीं मिलेंगी। तो ये जो एक्स्ट्रा बातें जब भी देखने को मिले तो ये आपको नोट डाउन कर लेना चाहिए, क्योंकि मे बी इन फ्यूचर अब पूछ लिया जाए डायरेक्टली वन स्टेटमेंट के फॉर्म में, बताइए who propounded the thermal contraction theory, इस तरह से करके पूछा जा सकता है। तो ये बातें इंपॉर्टेंट होती है हमारे लिए। तो फिलहाल इसे हम लोग मैच करते हैं। तो देखिए प्लेनेटेसिमल हाइपोथेसिस पर हमने बात की थी कि किस तरह से नेबुला में जब नेबुला रोटेट करी थी तो वहाँ पे कुछ जो छोटे मोटे प्लेनेट्स के टुकड़े हैं गैसेज के ग्रेविटेशन के कारण गैसेज साथ में आते हैं और इस तरह से प्लेनेटेसिमल ओरिजिन होता है और धीरे धीरे आगे चल के ये कंडेंस होकर के प्लेनेट का रूप धारण करती हैं। तो प्लेनेटेसिमल हाइपोथेसिस दिया गया चैम्बरलिन के द्वारा। तो इसे अगर हम लोग मैच करें यहाँ पे तो ये प्लेनेटेसिमल हाइपोथेसिस चैम्बरलिन के साथ जाएगा, थर्मल कॉन्ट्रैक्शन थ्योरी जेफरीज के साथ। इसके बाद जियो सिंक्लन ओरिजिन थ्योरी जो है ये दी गई है कोबर के द्वारा और लास्ट में हाइपोथेसिस ऑफ स्लाइडिंग कॉन्टिनेंट वाली डेली के साथ जाएगी, यानी ये बनेगा टू फोर वन थ्री का ये क्रम बनेगा। ठीक है, तो ये बहुत डिटेल है, तो इस वजह से मैं आपको बताता हूँ कि जो एक्स्ट्रा बातें हैं वो आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी, क्योंकि इन फ्यूचर उन्हीं चीज़ों के रिपीट होने की संभावना होती है। हालांकि इन थ्योरीज पर अभी हम लोग आगे चर्चा करेंगे, क्योंकि कुछ बातें और भी हैं जो हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Previous Year Question ही आपको बताएगा कि किस तरह से क्वेश्चन बनते हैं और किन किन चीज़ों पे आपको फोकस करना है। उम्मीद है आपको ये लेक्चर अच्छे से समझ में आई होगी कि किस तरह से ओरिजिन हुआ और क्या-क्या बातें देखने को मिली। और आप अपना सुझाव या राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ भी चैनल को शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.